Hello friends, welcome to your own channel how to. आज हम PEN MANUFACTURING BUSINESS के ऊपर एक वीडियो लेके आए हैं। PEN MANUFACTURING BUSINESS बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, तो आप इसमें एंट्री ले सकते हो। यहाँ पे स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल दोनों तरीके से आप काम कर सकते हो आपके कैपिटल के हिसाब से। तो इस वीडियो में हम आपको सारी चीज़ें बताने वाले हैं, कौन सी Machinery, कितना Investment स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल में आपको लगेगा, कौन से Raw Materials, क्या प्रोसेस होगा, क्या Area आपको रिक्वायर्ड होगा, Manpower, Profit, licenses, marketing strategy और ये Business चालू करने से पहले कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा और आपको मार्केट की सारी चीज़ें जाननी होगी। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. सबसे पहले बात करते हैं Machinery की। तो drilled nozzle plate, ink cartridges, centrifuging machines, ink filling machines, weighting scale, stamping machines, polystyrene, miscellaneous equipment जैसे कि पावर बोर्ड, Electricity वायर्स, वो सब, gloves, cleaning tools, packaging material, इन सारी Machinery का काम पड़ेगा आपको ये Business के प्रोडक्शन के लिए। अब बात करते हैं Investment की। स्मॉल स्केल की अगर बात करें तो आपको पचास हज़ार से एक लाख तक का Investment लगेगा और मीडियम और लार्ज स्केल की बात करें तो दो से दस लाख का Investment आपको लगेगा, जिसके अंदर Raw Materials, मशीनरीज और फैक्ट्री का सेटअप सब चीज़ें इंक्लूडेड है। तो इतना आपको Investment करना पड़ेगा। अब बात करते हैं Raw Materials की। तो barrel, metal, plastic, metal tip, plastic adapter, pen cap, ink, colour अगर आपको इंक बनानी हो, brass, carbon black for ink और बाइंडर अगर आप खुद की इंक का प्रोडक्शन भी करते हो, तो ये सारे Raw Materials के आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी पेन बनाने के लिए। और ये सारी चीज़ें की एफिशिएंसी और सारी चीज़ें डिपेंड करेगी आपके Machinery पे कि वो सेमी ऑटोमेटिक है, फुल्ली ऑटोमेटिक है, कितनी एफिशिएंट है आपकी मशीन, कितना प्रोडक्शन कर पाती है, वो सारे आपके कैपिटल के हिसाब से फ्लक्चुएट करेगा। अब बात करते हैं Business के बारे में। Business चालू करने से पहले आपको इन पांच चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि Business में ये प्रोडक्शन जो आप करोगे पेन का, उसकी कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई हो रही है, कौन कॉम्पिटिटर है आपके, कितनी प्राइस पे लोग सेल कर रहे हैं इसको, कितनी क्वांटिटी में सेल करते हो और क्या क्वालिटी का प्रोडक्शन ये लोग करते हैं। तो आप अगर चालू करते हैं तो आपको इन पांच चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बात करते हैं कस्टमर्स की, ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है कोई भी business के लिए। तो आप आपके कौन से कस्टमर्स को ये सब चीज़ें सेल करोगे, तो wholesalers, distributors, retailers, stores, local shops और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे भी आप आपके इन पेन्स को सेल कर सकते हो। आपको कितना डाइवर्सिफाई करना है आपका business, वो आपके बजट के ऊपर पूरा डिपेंड करेगा, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। अब बात करते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज की, तो आप personal selling, advertisement, sales promotion, direct marketing, publicity, इन पांच तरीकों से आप आपके जो पेन का प्रोडक्शन है उसकी सेल्स को इंक्रीज करने के लिए मार्केटिंग की स्ट्रेटेजीज चूज़ कर सकते हो और आपके कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हो। और आप आपकी जो पेन्स होगी उनको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगह पे सेल कर सकते हो। ये सारी चीज़ें अभी भी बता रहा हूँ, आपके कैपिटल और आपके जो business की स्ट्रेटेजीज है उसके ऊपर टोटली डिपेंड करेगी। अब बात करते हैं Area की, तो 500 स्क्वायर फीट का मिनिमम Area आपको रिक्वायर्ड होगा इस पूरे प्लांट को सेटअप करने के लिए। ये पूरा डिफर करेगा क्या आप स्मॉल स्केल, मीडियम और लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन करते हो उस हिसाब से। Manpower की अगर बात करें तो तीन से आठ लेबर्स की आपको रिक्वायरमेंट होगी स्मॉल स्केल से लार्ज स्केल के business को रन करने के लिए, उस हिसाब से आप लेबर्स को चुन सकते हो। अब बात करते हैं लाइसेंसेस की, तो GST number, trademark, NOC from state pollution control board और आपके business का ट्रेड License का रजिस्ट्रेशन, ये चार लाइसेंसेस की आपको ज़रूरत पड़ेगी ये business को रन करने के लिए। ये चार लाइसेंसेस इम्पोर्टेंट है, तो अगर आप ये business चालू करना चाहते हैं तो इनकी ज़रूरत आपको पड़ेगी। अब बात करते हैं Profit की। स्मॉल स्केल की अगर बात करें तो तीस हज़ार से अस्सी हज़ार पर मंथ आपका Profit निकल सकता है और लार्ज स्केल की बात करें तो एक से डेढ़ लाख तक का आपको मंथली Profit हो सकता है। तो इस वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है कि क्या business के बारे में आपको जानना चाहिए, कौन से लाइसेंसेस, क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करनी चाहिए, कितना Investment, कितनी Machineries आपको लगेगी, क्या Raw Materials यूज़ होंगे और कितना Profit आपको होगा ये business से। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share और अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.